हेलो नमस्कार दोस्तों, फिल्म की बात में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त, आपका साथी Sajeev Sarathie. दोस्तों आज हम जिक्र करेंगे एक recently release Malayalam film Ariyuppu का, जिसे Declearation के नाम से भी जाना जाता है नेटफ्लिक्स के ऊपर। और ये फिल्म नेटफ्लिक्स पे सीधी शायद रिलीज़ हुई है, थिएटर रिलीज़ नहीं हुई है। और इसको डायरेक्ट किया है महेश नारायण ने। महेश नारायण को हम जानते हैं कि उन्होंने ऑलरेडी बहुत सारी सुपरहिट फिल्में करी हैं, जैसे टेक ऑफ, उयरे और नायाट रिसेंटली अभी लास्ट ईयर हमने देखी थी, मलिक भी हमने देखी थी, और उसके बाद मलयन कुंज जो है, जो उनकी एक फिल्म है जो जिसमें ए आर रहमान का म्यूज़िक भी था। तो वो फिर बहुत सारी ऐसी मूवीज़ हमने देखी हैं उनकी। और लेकिन अगर इनकी पुरानी मूवीज़ अगर आप देखोगे और इस फिल्म को देखोगे तो आप देखोगे कि बहुत अलग तरह का ट्रीटमेंट इस फिल्म के अंदर उन्होंने किया है। फिल्म की कहानी अगर आप कहेंगे तो एक बहुत सिंपल सी कहानी कि एक मलयाली कपल है जो कहीं विदेश में जाके सेट होना चाहता है और उसी पर्पस को देखते हुए वहाँ से वो जॉब वगैरह छोड़कर यहाँ दिल्ली के पास नोएडा में आकर कहीं जॉब कर रहे हैं किसी फैक्ट्री में, जहाँ पे ग्लव्स बनाने का काम हो रहा है। और ये जो पीरियड इन्होंने दिखाया है ये प्री कोविड पीरियड दिखाया है, जब कोविड आने का अंदेशा था, इसकी शुरुआत हो रही थी। हालांकि कोविड की सिचुएशन से इस, इसका कुछ लेना देना नहीं है, लेकिन इसमें एक फैक्ट्री दिखाई है जहाँ पे ऑलरेडी ग्लव्स बन रहे हैं और क्योंकि ग्लव्स की एक मार्केट बहुत अच्छी मार्केट बनी थी ड्यूरिंग the Covid period. तो अगर हम देखेंगे तो वो पूरा एक फैक्ट्री के अंदर ये दोनों काम कर रहे होते हैं। जो फिल्म की फिल्म के जो हीरो हैं वो है Kunchakko Boban, जिन्होंने हरीश नाम का कैरेक्टर किया है, और जो हीरोइन है वो है Divya Prabha, जिन्होंने रश्मि नाम का कैरेक्टर किया है। तो ये दोनों जो हैं वहाँ पे काम करते हैं। रश्मि जो है वहाँ पे ग्लव्स की क्वालिटी चेक करने का काम करती है, जबकि जो हरीश है वो वहाँ पे लोडिंग का काम करते हैं। तो दोनों जो हैं एक छोटे से अपार्टमेंट में रह रहे हैं, छोटा सा घर है जहाँ पे मुश्किल से एक कमरा है और एक किचन है। तो ये पूरा जो इनकी एक लाइफ यहाँ पर जो दिखाई गई है, ये इतने नेचुरल तरीके से दिखाया गया है डायरेक्टर ने। आप देखेंगे तो बिल्कुल कोई बैकग्राउंड म्यूज़िक नहीं है, डेली जो चीज़ें हो रही हैं वो बिल्कुल आपको ऐसा लगेगा जैसे आपकी आंखों के सामने घट रही हैं चीज़ें। और ये इतने प्यारे तरीके से कैमरा वर्क इसका इतना इतना बढ़िया है। और एक जो कहानी अगर हम जैसे हम देखते हैं ना, तो शुरू में आपको लगेगा कि यार ये सब क्यों दिखाया जा रहा है, I mean what is the purpose, क्योंकि आप ऐसा कुछ ऐसी कहानी नहीं है।
फिल्म का एक एक मोमेंट तब आता है जब इसमें एक एक अलग सा चैलेंज इन लोगों के सामने आ जाता है। अचानक एक वीडियो सर्कुलेट हो जाता है और उस वीडियो की वजह से इनकी पर्सनल लाइफ में जो प्रॉब्लम्स आती हैं, प्रोफेशनल लाइफ में जो प्रॉब्लम आती हैं और उसके बाद वो किस तरह से उसको उसको फेस करते हैं, क्या-क्या होता है इनके साथ, ये सब आगे हम फिल्म में देखते हैं। तो जो भी हम देखते हैं आगे चल के जो क्लाइमैक्स है वहाँ तक आते आते आपको सब समझ में आ जाएगा कि जो जो आपने शुरू में देखा था उसका क्या रीज़न है। तो कोई ऐसी फिल्म जो है वो किसी थ्रिलर कैटेगरी में या किसी सस्पेंस कैटेगरी में ये सब हम नहीं डाल सकते। फिल्म जो है एक बहुत रियलिस्टिक फिल्म है जिसको आप देखना शुरू करते हैं तो आप ट्रांसपोर्ट हो जाते हैं उस कैरेक्टर्स की दुनिया में, जो एक पूरा दिल्ली का, दिल्ली के आसपास का जो एक माहौल इन लोगों ने रचाया है उस डायरेक्टर ने, वो बहुत ही कमाल का है, बहुत शानदार है। उसमें बहुत सारे लोगों का योगदान है, बहुत सारे जो दूसरे कैरेक्टर्स हैं, क्योंकि दिल्ली का दिखाया है तो इन्होंने बहुत सारे नॉर्थ इंडियन एक्टर भी लिए हैं, जैसे फैज़ल मलिक जिनको आपने पंचायत में देखा है, उनका एक बड़ा अच्छा रोल है इसके अंदर। Then Danish Hussain जो है वो एक थोड़ा सा उनका अच्छा खासा कैरेक्टर है इसके अंदर। ऐसे बहुत सारे आपको यहाँ के नॉर्थ इंडिया के एक्टर मिलेंगे। किस तरह से एक साउथ इंडियन कपल जो है वो एडजस्ट करने की कोशिश करता है नॉर्थ इंडियन एम्बियंस में, और ये सब चीज़ें हैं इसके अंदर। और Kunchakko Boban, अगर मैं एक्टिंग की बात करूँ तो ये जो दोनों मेन लीड हैं यानी कि Kunchakko Boban और Divya Prabha, इन लोगों का जो परफॉर्मेंसेस हैं वो मतलब आउट ऑफ this world है। जो एक्सप्रेशंस, मतलब Kunchakko Boban की अगर आप देखेंगे ना तो जो उनका एक फिल्मोग्राफी रही है, उन्होंने स्टार्ट किया था बिल्कुल रोमांटिक you know bubbly शबली फिल्में जो होती हैं ना, इस तरह की जो रोमांटिक मूवीज़ होती है। अब जाके उन्होंने ऐसी फिल्में करनी शुरू करी है। लास्ट ईयर हमने उनको नायाट में देखा था, कमाल का रोल किया था। और यहाँ तो आप उनकी आंखें देखेंगे ना और क्या उनके एक्सप्रेशंस, मतलब जो कैरेक्टर जिन जिन चीज़ों से गुजरता है, फ्रस्ट्रेशंस आती हैं, then बहुत सारे फीलिंग्स जो उनके उस कैरेक्टर के अंदर आते हैं, एक एक फीलिंग को कुंजाको ने बहुत ही ब्यूटीफुली डिपिक्ट किया है। और जो Divya Prabha है उनको तो आप देखेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे कि कितनी कमाल की ये एक्ट्रेस है। मतलब कहीं से ही नहीं लगेगा कि आपको ये एक्टिंग कर रही है, मतलब सच अ वंडरफुल परफॉर्मेंसेस। तो ये फिल्म जो है ये मेरे हिसाब से एक हंड्रेड परसेंट मस्ट वॉच है आपके लिए, अगर आप अलग तरह की फिल्में देखना चाहते हैं, क्योंकि ये फिल्म जो है ना एक ये एक सिनेमैटिक एक्सपीरियंस है। ये एक ऐसी फिल्म नहीं है कि आप देखें और आपको एंटरटेनमेंट मिलेगा। ये एक ऐसी फिल्म है जिसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं जो जिसके बारे में घंटों बात की जा सकती है, जिसके बारे में अगर आप समझना चाहें तो बहुत कुछ बिना कुछ कहे, बिना कुछ लाउड हुए डायरेक्टर ने और जो राइटर हैं, जो एक्टर हैं, उन्होंने आपको कन्वे कर देंगे ये। तो ये फिल्म आप लोग ज़रूर चेकआउट करें, नेटफ्लिक्स पे अवेलेबल है ये फिल्म, और देखकर मुझे भी बताएं कि आपको ये फिल्म कैसी लगी। अगर आप एक अलग तरह का सिनेमा देखना चाहते हैं तो ये फिल्म आपके लिए है।
मैं रिकमेंड करूँगा कि आप ये फिल्म ज़रूर देखें। तो ये थी Ariyuppu यानी Declearation के बारे में मेरी समझ। आप बताएं आपको ये फिल्म कैसी लगी। आने वाले किसी अगले एपिसोड में मैं आपको किसी और फिल्म के बारे में बताने के लिए ज़रूर हाजिर होऊंगा। तब तक इजाज़त, नमस्कार।